पावर हाउस इस्तित लिंक रोड में आय दीन जाम की स्तिथी बनी रहती है भारी वाहनों का आवा गमन यहां दिन भर होता रहता है जिसकी वज़ा से स्थानी रहवासियों को बेहद परिशानियों का सामना करना पड़ता है इस परिशानी को देखते हुए वेलफेर स्कूल करीब होने से हर समय दुरगटना होने की रहता है इस रोड में भारी वाहनों के प्रवेश से आम लोगों को परिशानियों का सामना करना पड़ता है स्कूल करीब होने से हर समय दुरगटना होने का खत्रा बना रहता है धरना के दोरान सोसाइटी एवं मानव अधिकार परिशत द्वारा हस्ताक्षर अभियान चलाया गया जिसमें आम जनता ने बढ़ चड़ कर हिस्सा रिया प्रदर्शन को लेकर आयोजन करताओं ने मेड पर इस प्रकार से दी यहां पर चोड़े बच्चों की स्कूले हैं कई धार्मिक जगा है और लोग सब्सक्राइब करते हैं हमने उनको दो साल से कई बारा सासन पासान को इस मामले से हम लोग बताए भी है कि सर यहां पर हम लोग को समस्य होती है हमारा चेत्र क्या घनियवादी वाला चेत्र है अगर कई आग लग जाए तो फाइर विगेट पॉस नहीं सकती है और कई मेडिकल किसी को जरुद सोसाइटी और वी सुमाना अधिकार परिस्ट यह दोनों के समर्थन में आज कई धर्ना प्रगाम रखा गया है बड़ी बड़ी गारी अन्लोडिंग लोडिंग होती है इससे नहीं स्कूल को स्कूल है और क्या कभी भी गारी अन्लोडिंग लोडिंग करते हैं इसकारन के लिए है जो अपनी रोड में सुकुन से नहीं चल पाते हैं यहां जो भारी वहांने चलती है उसे एक टाइम फिक्स किया जाए जिस टाइम पर बच्चे यहां पर और सभी अच्छे से चाप आए बिंक रोड में आए दिन गाडियों का जो हुयूम लगा रहता है दस चक डूले से चीवारी लेकि आते हैं इतनी बड़ी राकर बावी कुछ दिन पहले बच्चा दबने से बच्चा हुआ है तो ट्रक वाला कहता दबा तो नहीं तो उसे मजबूर हो करके क्या हम हासे का इंतजार करें तो फासा नहों इसके लिए हम यहां पर धार्ना कर्जसन में कर दो कर दो कर दो